हेलो दोस्तों, मैं अर्चना अपने चैनल में आपका स्वागत करती हूँ। आज मैं आपको उत्पन्ना एकादशी की व्रत कथा सुनाने जा रही हूँ, जो इस प्रकार है। पद्म पुराण में उत्पन्ना एकादशी के बारे में विस्तार से बताया गया है। पुराणों के अनुसार युधिष्ठिर को एकादशी की कथा सुनाते हुए श्री कृष्ण ने बताया कि सतयुग में मूर नामक राक्षस ने देवताओं को पराजित कर स्वर्ग पर अपना आधिपत्य स्थापित कर लिया। ऐसा होता देख तीनों लोकों में हाहाकार मच गया। स्थिति को देखकर देवता और ऋषिगण महादेव के पास पहुँचे। भगवान शिव ने कहा, इस समस्या का समाधान भगवान विष्णु के पास है। तत्पश्चात सभी देवता भगवान विष्णु के पास पहुँचे और उन्हें स्थिति से अवगत कराया। कालांतर में भगवान श्री हरि असुर मूर के सैकड़ों सेनापतियों का वध कर विश्राम करने हेतु बद्रिकाश्रम चले गए। सेनापतियों के वध का समाचार पाते ही मूर क्रोधित हो गया और वो बद्रिकाश्रम में पहुंच गया। उसी समय भगवान श्री हरि के शरीर से एक कन्या उत्पन्न हुई और ये कन्या असुर मूर के बीच, इस कन्या का असुर मूर के बीच भीषण युद्ध हुआ। उसी समय भगवान युद्ध हुआ। युद्ध में कन्या ने असुर मूर का वध कर दिया। जब भगवान विष्णु निद्रावस्था से जागे तो कन्या के कार्य से प्रसन्न होकर कन्या को एकादशी के नाम से संबोधित किया संबोधित किया और एकादशी तिथि को प्रिय बताया। तभी तभी से सभी देवी देवताओं ने कन्या की वंदना की। तब से ही एकादशी के दिन भगवान विष्णु की पूजा की जाती है।